आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
देखो हमें कहा गया P alone can complete a work in 10 days and Q alone can complete the same work in 20 days. उसी काम को वो 20 दिन में करता है Q। If P and Q work together, अगर वो एक साथ काम करें, then in how many days, तो वो जो पूछ रहा है हमसे the same work will be completed, तो वो जो सेम काम जो है वो कितने दिनों में कंप्लीट हो जाएगा दोनों अगर एक साथ काम करें तो। नंबर ऑफ डेज हमें फाइंड आउट करना है। दो पर्सन हमें गिवन है, पी पर्सन है और Q पर्सन है। पी देखो 10 डेज में कंप्लीट कर सकता है किसी काम को, उसी काम को Q जो है 20 डेज में कंप्लीट करता है। तो इस केस में हम टोटल वर्क फाइंड आउट करते हैं सबसे पहले। तो टोटल वर्क हमारा क्या हो जाता है, इन दोनों नंबर्स का मल्टीपल, नंबर ऑफ डेज का मल्टीपल। तो ऐसा नंबर जो दोनों का मल्टीपल हो, तो 20 यूनिट्स ले सकते हैं हम। देखो टोटल वर्क हमारे पास 20 यूनिट्स आ गया। तो अब हम क्या करेंगे, one day work find out कर लेंगे, एक दिन का काम, वन डे वर्क। देखो टोटल 20 यूनिट्स काम वो 10 डेज में करता है। पी की बात करें तो पी जब 10 डेज में 20 यूनिट्स करता है तो एक दिन में कितना करेगा, 20 डिवाइड बाय 10 मतलब 2 यूनिट काम कर दिया उसने। तो पी का वन डे वर्क 2 यूनिट्स आ गया। Q की बात कर लेते हैं हम। Q देखो 20 डेज में 20 यूनिट करता है, मतलब एक दिन में एक यूनिट काम करेगा वो। तो one day work of Q कितना आ गया, 1 यूनिट आ गया। अब हमें कहा गया है P and Q work together, देखो वो दोनों साथ काम करते हैं तो one day work find out कर लेते हैं P plus Q दोनों का। One day work of P plus Q कितना हो जाएगा, देखो हमारे पास 2 प्लस 1 दोनों यूनिट्स को ऐड कर देंगे हम। देखो वन डे वर्क P का 2 यूनिट्स था और Q का 1 यूनिट था, दोनों को ऐड कर दिया मतलब 3 यूनिट्स आ गया हमारे पास। तो अब देखो हमें गिवन है कि वो 3 यूनिट्स जो काम है उन्हें वो 1 डे में कंप्लीट कर सकते हैं अगर दोनों साथ काम करते हैं तो। तो एक यूनिट को वो कितने दिन में कर देंगे, देखो एक यूनिट को, 1 यूनिट को कितने दिन में करेंगे, 1 बाई थ्री डेज में कर देंगे। देखो 1 बाई थ्री डे में। अब हमें देखो टोटल वर्क हमारे पास 20 यूनिट्स है, तो ट्वेंटी वर्क, 20 यूनिट्स का फाइंड आउट करना है। 20 यूनिट्स को कितने नंबर ऑफ डेज में करेंगे, 1 बाई थ्री, वन की जो वैल्यू है उसे 20 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो नंबर ऑफ डेज आ जाएगा हमारे पास। तो नंबर ऑफ डेज 20 यूनिट्स के लिए कितना आ गया, 20 बाई थ्री डेज आ गया। देखो और 20 बाई थ्री को हम कितना लिख सकते हैं, six is to two by three लिख सकते हैं। तो six is to two by three days आ गया हमारे पास। यही क्या हो जाएगा हमारा आंसर, वो दोनों मिलकर six is to two by three days में उस वर्क को फिनिश कर देंगे। अब देखो six is to two by three days जो है हमें सेकंड ऑप्शन में गिवन है, so option 2 will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।